अगर आप beauty products इस्तिमाल करते हैं तो सावधान हो जाईए क्योंकि कई लोग ऐसे हैं जो beauty products के नाम पर गलत products आपके हाथ में दे देंगे और उससे आपके चेहरे पर नुकसान हो सकता है जी हाँ प्रियागराज पुलिस ने ऐसे ही एक गिरोग का भांडा फोर्ड किया है जो branded company के नाम पर नकली products बेचा करते थे ऐसे कारोबार का परदफाश प्रियागराज के बहादूर गंज में branded company के नाम पर नकली कॉस्मेटिक सामान बेचे जाने वाले दुकानदारों के गिरोग का पुलिस ने खुलासा किया है पुलिस ने मौके से आठ लाग से अधिक के नकली कॉस्मेटिक के प्रोड़क्स बरामत किये हैं पुलिस ने शहर के कोतवाली धाना शेत्र के बहादूर गंज में पांस दुकानदारों के पास जब छापा मारा पुलिस को ये जानकारी मिली कि ये लोग दिल्ली से सारे नकली प्रोड़क्स लाते थे और बड़ी-बड़ी ब्रांडेट कंपनियों के नाम के स्टीकर लगा कर उन्हें बेस दिया करते थे फिलाल पुलिस इस गिरोग के अन्नी लोगों की तलाश कर रही है थानकोत वाले के कुछ दुखानों के बारे में एक कंपनी के जिण्ट के तुरुरु सूचना मिली थी कि वहाँ पे कुछ ऐसे प्रोड़क्स कास्मेटिक के बेचे जा रहे हैं जो कंपनी बनाती ही नहीं है इसपे सूचना पे फोर्स के साथ की गई थी पुल पांस दुकानों पे लगबग 8-10 लाख रुपए का माल मिला है जिसमें तमाम कास्मेटिक्स के प्रोड़क्ट हैं उनके द्वरा दी गई रिपोर्ट के मताबिक ये कंपनी इन प्रोड़क्स को बनाती ही नहीं है यानि ये पूरी तरह से फरजी हैं अभी आरमिक पूश्ताच में मालूम चला है कि दिल्ली से लोग लाकरके इनको दुकान पर सप्लाई करते हैं अभी उनसे गहराई से पूश्ताच की जा रही है जो लोग भी इस चेन में सामिल होंगे सबकी वुरुद कारवाई की जाएगे